नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका Smt. Dhapudevi Memorial College Barmer के इतिहास की लाइव क्लास में। आज हम बीए प्रथम वर्ष के द्वितीय प्रश्न पत्र के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे या उसका सिलेबस आपको बताएंगे। आपको पता है कि प्रश्न पत्र सौ अंकों का होता है और उसे तीन पार्ट होते हैं, ए बी या अ बस या ए बी सी जो भी कहें, और उनके अलग अलग क्वेश्चन होते हैं और उनके अलग अलग नंबर होते हैं। तो बीए प्रथम वर्ष के इतिहास के द्वितीय प्रश्न पत्र का जो सिलेबस है उसके अंदर आपके कौन कौन से टॉपिक है उसके बारे में हम आपको बताएंगे। सिलेबस पांच इकाइयों में विभाजित किया गया है, उसमें कुल मिला के पांच इकाइयां हैं और उन प्रत्येक इकाई में भिन्न भिन्न प्रकार के टॉपिक है जिनका हम यहाँ आपको विस्तार से बताएंगे। इकाई प्रथम की बात करें तो इकाई प्रथम के अंतर्गत जो आपके टॉपिक है वो है इकाई प्रथम के अंतर्गत भारतीय संस्कृति का अर्थ एवं आदर्श, विभिन्नता में एकता, सैंधव समाज एवं धर्म, वैदिक साहित्य, समाज और धर्म। यानी जो इकाई प्रथम है उसमें आपके ये चैप्टर रहेंगे, ये टॉपिक रहेंगे जिनका हम अध्ययन विस्तार से क्रम वाइज करेंगे आगे निरंतर। लेकिन उससे पहले एक संक्षिप्त थोड़ी थोड़ी हल्की हल्की जानकारी। प्रथम जो चैप्टर है भारतीय संस्कृति का अर्थ और प्रथम जो इकाई है इसका भारतीय संस्कृति का अर्थ एवं आदर्श। इस टॉपिक के अंतर्गत या इस चैप्टर के अंतर्गत हम अध्ययन करेंगे भारतीय संस्कृति और उसके अर्थ, यानी भारतीय संस्कृति क्या है, उसकी क्या उसके मायने हैं, क्या उसके उसका अर्थ है, हमारी संस्कृति किस प्रकार की थी, किस प्रकार के जो है हमारे आदर्श रहे हैं, हमारी संस्कृति के क्या क्या अवशेष है या उनके बारे में हम जो है विस्तार से इसका अध्ययन करेंगे। यानी हमारी भारतीय जो संस्कृति जो भिन्न भिन्न कालों में रही है और काफ़ी लंबे समय से ही कई ऐसी संस्कृतियां और ऐसी सभ्यताएं पनपी विश्व में, लेकिन वो आ, समय के साथ ही बिखर गई या विलुप्त हो गई। लेकिन एक भारतीय संस्कृति, इसमें न जाने ऐसा कौन सा गुण था, ऐसी क्या विशेषता थी कि इतने लंबे समय तक भी हमारी संस्कृति विलुप्त नहीं हो पाई, मिट नहीं पाई। तो इसके बारे में हम अध्ययन करेंगे, भारतीय संस्कृति का अर्थ एवं उसके आदर्श क्या क्या थे, किन कारणों से जो है भारतीय संस्कृति स्थायी रही और आज भी हमारे अंदर जो है वो प्राप्त है। दूसरा टॉपिक जो है विभिन्नता में एकता, यानी हमारे देश में, हमारा देश एक धर्मनिरपेक्ष देश है, लेकिन फिर भी हमारे देश के अंदर उस समय से विभिन्नता में एकता रही है। भिन्न भिन्न धर्मों के लोग यहाँ बड़े ही सौहार्दपूर्ण तरीके से रहते हैं और अपना खुशमय जीवन यहाँ पे बिताते हैं। हमारी विभिन्नता में एकता के क्या कारण हैं और उसमें विभिन्नता में एकता क्या है, क्यों है, इसके बारे में भी हम अध्ययन करेंगे। ऐसे बहुत सारी विदेशी आक्रांता हमारे भारत में आए, हमारे हमें उन्हों उनको उन्होंने हमें गुलाम बनाया, लेकिन फिर भी जो है हमारी वो एकता को, हमारी एकता का को तोड़ नहीं पाए। तो इसके भी विस्तार से अध्ययन हम करेंगे विभिन्नता में एकता के टॉपिक के अंतर्गत या इसके चैप्टर के अंतर्गत। तीसरा जो टॉपिक है वह है सैंधव समाज एवं धर्म, सिंधु घाटी सभ्यता, उसका उस समय जो है समाज कैसा था और उन लोगों का धर्म क्या था, धर्म के क्या मायने थे उनके जीवन में। सैंधव सभ्यता हम सब जानते हैं, सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में पढ़ते हैं जब हम विस्तार से, तो उसके बारे में विस्तार से हम जानते हैं कि सैंधव सभ्यता के लोग जो है मातृ प्रधान थे और यह एक नगरीय व्यवस्था थी जिसमें जिसके अंतर्गत बहुत सारे ऐसे स्थल जो पुरातत्व विभाग को प्राप्त हुए हैं, जैसे हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, कालीबंगा, लोथल और भी न जाने इतने के जितने कितने ही ऐसे स्थल जिनसे सैंधव सभ्यता के बारे में हमें जानकारी प्राप्त होती है। ऐसे ऐसे कई अवशेष भी प्राप्त हुए हैं, नगरों के अवशेष, जैसे मोहनजोदड़ो।
कालीबंगा, इनके अवशेष प्राप्त हुए हैं, जिनसे हमें उस समय की सभ्यता के बारे में, सिंधु सभ्यता के बारे में, वहाँ के लोगों के बारे में विस्तार रूप से जानकारी प्राप्त होती है कि उस समय सैंधव समाज कैसा था, स्त्री का उसमें क्या स्थान था, या या उनका खान पान पहनावा कैसा था, उनके नगर नियोजन की व्यवस्था कैसी थी और उनमें सफाई व्यवस्था कैसी थी, किस प्रकार से वो जो है अपने जीवन को यापन करते थे या जीवन चलाते थे, इनके बारे में विस्तार से हम इसका अध्ययन करेंगे सैंधव समाज एवं धर्म इन इस चैप्टर के अंतर्गत या इसके इस टॉपिक के अंतर्गत। अगला जो चैप्टर है वह है वैदिक साहित्य, समाज और धर्म। वैदिक काल, जब वेद लिखे गए उसे उस समय के काल को वैदिक काल कहा जाता है। हालांकि ऋग्वेद जो है उसमें वैदिक काल के अंतर्गत ही नहीं आता। तो वैदिक काल में जो वे लिखे गए वेद, जैसे चार वेद में से प्रथम वेद ऋग्वेद, अथर्ववेद, यजुर्वेद, सामवेद, जिसे संगीत सामवेद जिसे संगीत का जनक कहा जाता है। तो वैदिक साहित्य के अंतर्गत हम और भी बहुत सारे साहित्य ऐसे लिखे गए जो उस समय, जैसे पुराण है या उपनिषद है या और भी बहुत सारे ग्रंथ, तो उनका अध्ययन हम विस्तार से करेंगे वैदिक साहित्य के अंतर्गत। और दूसरा समाज और धर्म, यानी वैदिक काल में समाज का प्रारूप क्या था, समाज किस प्रकार का था और उनका आपसी संबंध कैसे थे और उस समय धर्म की क्या मायने थे। वैदिक समाज में धर्म धर्म किस प्रधानता किस प्रकार का था, उसके बारे में हम अध्ययन करेंगे वैदिक साहित्य, समाज और धर्म के बारे में। तो इकाई प्रथम में महत्वपूर्ण टॉपिक जो आपके प्रथम वर्ष के बीए प्रथम वर्ष के इतिहास के द्वितीय प्रश्न पत्र के एक बार प्रथम इकाई के पुनः वापस एक बार समझ लें। भारत पहला इकाई प्रथम का पहला चैप्टर भारतीय संस्कृति का अर्थ एवं आदर्श, विभिन्नता में एकता, सैंधव समाज एवं धर्म, वैदिक साहित्य, समाज और धर्म, जिसका हम स्टेप बाय स्टेप यानी क्रमबद्ध तरीके से विस्तार से अध्ययन बाद में करेंगे। फिलहाल आपको जो है एक शॉर्ट एंड स्वीट जानकारी जो आपके सिलेबस से संबंधित। इकाई सेकंड, इकाई सेकंड या इकाई द्वितीय, जिसमें कौन कौन से टॉपिक है और हम किन किन टॉपिकों का अध्ययन करेंगे। तो इकाई द्वितीय में जो है वो टॉपिक है जैन धर्म, बौद्ध धर्म, इस्लाम धर्म, सिख धर्म और प्राचीन भारत में शिक्षा के केंद्र, वर्ण, जाति, संयुक्त परिवार, इसके लाभ हानियां, पुरुषार्थ, आश्रम व्यवस्था, विभिन्न युग, सॉरी इकाई सेकंड में जैन धर्म, बौद्ध धर्म, इस्लाम धर्म, सिख धर्म और दूसरा चैप्टर है आपके प्राचीन भारत में शिक्षा के केंद्र। यानी इकाई दो में हम मुख्य रूप से चार धर्मों का अध्ययन करेंगे, जिसमें जैन धर्म, बौद्ध धर्म, इस्लाम धर्म और सिख धर्म, और इसके साथ एक और टॉपिक जो प्राचीन भारत में शिक्षा के केंद्र, यानी प्राचीन भारत में शिक्षा के कौन-कौन से केंद्र थे, किन-किन केंद्रों से शिक्षा प्राप्त की जाती थी, उसके बारे में हम इकाई दो में अध्ययन करेंगे। जैसे जैन धर्म, आप सब जानते हैं कि जैन धर्म के संस्थापक जो है प्रथम, या कहें कि इसके आदि आदि पुरुष जो है वह ऋषभदेव को माना जाता है, ऋषभदेव को। और इस जो चौबीसवें तीर्थकर हुए महावीर स्वामी, उन्हें जैन धर्म का वास्तविक संस्थापक माना जाता है। तो इस प्रकार जैन धर्म क्या था और महावीर स्वामी की शिक्षाएं क्या थी, उनके सिद्धांत क्या थे, जैन धर्म के अंतर्गत कौन-कौन सी शिक्षाएं आती है उनकी, तो इनका हम जो है विस्तार से अध्ययन करेंगे जैन धर्म के अंतर्गत। दूसरा है बौद्ध धर्म। बौद्ध धर्म के संस्थापक महात्मा बुद्ध आप जानते ही हैं, हाँ, जो शाक्य कुल के थे। और महात्मा बुद्ध के क्या उपदेश थे, बौद्ध धर्म की क्या विशेषताएं थी और महात्मा बुद्ध ने क्या क्या उपदेश दिए, बौद्ध संघ और इनके सिद्धांत नियम क्या थे, तो इसके बारे में हम विस्तार से अध्ययन करेंगे बौद्ध धर्म के। जब हम इसका अध्ययन करेंगे चैप्टर का विस्तार से उस समय। और नेक्स्ट है इस्लाम धर्म, जो मोहम्मद पैगंबर साहिब जो इस्लाम धर्म के पैगंबर माने जाते हैं या संस्थापक माने जाते हैं, तो इसके अंतर्गत हम पढ़ेंगे इस्लाम के बारे में कि जिस प्रकार इस्लाम धर्म का उदय कैसे हुआ और इसके संस्थापक जो मोहम्मद पैगंबर साहब को माने जाते हैं उन्होंने क्या-क्या किया और इस्लाम धर्म की क्या विशेषताएं हैं और ये कहाँ उदय हुआ। जैसे छह सौ बाईस ईस्वी में जब पैगंबर साहब ने हिजरी हिजरत की थी तो उसके बाद हिजरी सन स्टार्ट हुआ, प्रारंभ हुआ इस्लाम धर्म के अंदर या मुसलमानों के अंतर्गत जो हिजरी संवत माना जाता है। तो इस प्रकार हम जो है इसमें इस्लाम धर्म के बारे में और इनकी शिक्षाओं के बारे में विस्तार से अध्ययन करेंगे। नेक्स्ट सिख धर्म। सिख धर्म के संस्थापक गुरु नानक देव जो जाति से खत्री जाति के थे, आप सब जानते ही हैं, और इनका प्रमुख मठ जो है ननकाना मठ माना जाता है। और इसके अंतर्गत हम सिख धर्म की शिक्षा शिक्षाएं उन गुरु नानक साहिब के उपदेश, इनका अध्ययन विस्तार से अध्ययन करेंगे। इकाई दो का दूसरा चैप्टर प्राचीन भारत में शिक्षा के केंद्र। प्राचीन भारत में शिक्षा के कौन-कौन से केंद्र थे, प्रमुख शिक्षा के कौन-कौन से केंद्र थे। जैसे जिस प्रकार वर्तमान में शिक्षा के केंद्र है, जैसे महाविद्यालय या यूनिवर्सिटी, स्कूल, ऐसी बहुत सारी संस्थाएं जो शिक्षा का प्रसार प्रसार करने के लिए तैयार खड़ी है और हमें शिक्षा प्रदान कर रही है। तो ये तो वर्तमान में है जो हम देख रहे हैं, लेकिन प्राचीन काल में कि भारत में प्राचीन काल में शिक्षा के कौन-कौन से केंद्र थे, उनका हम अध्ययन करेंगे इस टॉपिक के अंतर्गत। जैसे कौन-कौन से केंद्र थे, जैसे तक्षशिला, नालंदा, ये जो शिक्षा के प्रमुख केंद्र थे, इनके बारे में हम इसमें के अंतर्गत अध्ययन करेंगे। इकाई तीन, इकाई तीन जिसमें हम अध्ययन करेंगे वर्ण, जाति, संयुक्त परिवार एवं इसके लाभ व हानियां, पुरुषार्थ, आश्रम व्यवस्था, विभिन्न युगों में नारी की स्थिति। यानी इकाई तीन के अंतर्गत वर्ण और जाति। वर्ण क्या है, वर्ण का सामान्य अर्थ कहें तो उसे हम रंग के रूप में ले सकते हैं, कलर जिसे कहते हैं, कलर या रंग। तो प्राचीन काल में वर्ण व्यवस्था थी जिसमें चार वर्ण रखे जाते थे, जिसके अंतर्गत जैसे हम धार्मिक बात करें, धर्म के अनुसार, हमारे हिंदू धर्म के अनुसार, तो इसमें कहा गया है, जैसे ऋग्वेद के दसवें मंडल में पुरुष सूक्त में कहा गया है कि आदि पुरुष के शरीर से चार वर्णों का उत्पत्ति हुई, मुख से ब्राह्मण, भुजाओं से क्षत्रिय और उदर से जो है वैश्य और जांघों से जो है शूद्र वर्ण की उत्पत्ति हुई। तो इस प्रकार, लेकिन ये तो थी धर्म की बात, लेकिन वास्तव में वर्ण क्या है और ये वर्ण व्यवस्था क्या किस प्रकार की थी प्राचीन काल में उस समय। तो वर्ण में आर्यों के आने से पूर्व या आर्यों के आने के बाद इसमें कैसी कैसी जटिलताएं आई, तो इन प्रकार की बातों के हम अध्ययन करेंगे इस वर्ण के अंतर्गत। दूसरा आता है जाति। जाति क्या है, जो आप जाति से आप वर्तमान में परिचित, भली भांति परिचित है कि भारत में सबसे ज़्यादा जो एक बात कहें वो है जाति व्यवस्था, जो आज भी उस समय तो थी ही थी, लेकिन आज भी वर्तमान में भी हमारे समक्ष मौजूद है और हम अच्छे भली प्रकार से जानते हैं। लेकिन जाति क्या है, इसकी परिभाषाएं क्या है और इसकी क्या विशेषता है, इसका हम अध्ययन करेंगे इस इकाई तीन के व टॉपिक दूसरे में। और फिर है संयुक्त परिवार लाभ व हानियां। संयुक्त परिवार जो प्राचीन काल में जैसे चाचा चाची सब जो है दादा एक साथ, पूरा परिवार एक साथ रहता था, मिलकर रहता था, जिसे संयुक्त परिवार कहते हैं। और उस संयुक्त परिवार के क्या लाभ थे, यानी संयुक्त परिवार था तो उसके लाभ क्या थे, हम सब जानते हैं कि संयुक्त जब संयुक्त परिवार होता है तो उसके अनेक लाभ होते हैं। लेकिन वर्तमान पाश्चात्य संस्कृति ने इस संयुक्त व्यवस्था को तोड़ दिया है। आज कल कोई भी जो है संयुक्त परिवार में रहना पसंद नहीं करता है, एकल परिवार की व्यवस्था हो चुकी है। लेकिन हम पढ़ेंगे इस टॉपिक के अंदर संयुक्त परिवार और उसके लाभ व हानियां, यानी संयुक्त परिवार क्या है, किसे संयुक्त परिवार कहा जाता है और इसके क्या-क्या लाभ है और इसकी क्या-क्या हानियां हैं। नेक्स्ट इकाई तीन में पुरुषार्थ। पुरुषार्थ क्या है इसके बारे में हम अध्ययन करेंगे। मुख्य रूप से जो पुरुषार्थ वो चार माने गए हैं, धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष। मनुष्य को चार पुरुषार्थ करने के लिए कहा गया है, या मनुष्य का जो पुरुषार्थ है उनको चार भागों में बांटा गया है, धर्म, अर्थ, काम और अंतिम जो पुरुषार्थ है वो मोक्ष। यानी इन चीज़ों में मनुष्य क्या-क्या करता है, क्या करना चाहिए और अंतिम जो लक्ष्य मोक्ष है उसे किस प्रकार से प्राप्त किया जाता है, तो इन सब का अध्ययन करेंगे हम पुरुषा-, पुरुषार्थ के अंतर्गत। नेक्स्ट है अगला आश्रम व्यवस्था। प्राचीन काल में आश्रम व्यवस्था थी। मनुष्य जीवन को सौ साल का मानकर उसे चार पार्टों में या चार भागों में बांटा गया था और प्रत्येक भाग की विशेषताएं थी, जैसे चार आश्रम, चार आश्रम, ब्रह्मचर्य आश्रम, गृहस्थ आश्रम, वानप्रस्थ आश्रम और संन्यास आश्रम। यानी जन्म से लेके युवा पच्चीस साल की उम्र तक जो है वह <clears throat> उस आश्रम को बांटा गया। दूसरा पच्चीस से पचास तक गृहस्थ आश्रम में, फिर पचास से पिचहत्तर की उम्र में वानप्रस्थ आश्रम और पिचहत्तर से सौ में संन्यास आश्रम। इस प्रकार मानव जीवन के पूरे जीवन को चार आश्रमों में विभाजित किया गया।
और लास्ट जो है वो था संन्यास आश्रम। जब मनुष्य अपने पूरे कर्तव्य पूरे कर लेता है, बच्चों की शादियां वगैरह सब करके जब उसकी उम्र पच्चीस पचहत्तर साल से ऊपर हो जाती है तो उसे संन्यास ग्रहण कर लेना चाहिए और संन्यास में या जंगलों में चले जाना चाहिए और मोक्ष करना चाहिए। ठीक है, अब नेक्स्ट जो है वह है विभिन्न युगों में नारी की स्थिति। विभिन्न युग, वैदिक युग, उत्तर वैदिक युग, मौर्य काल या जो भी है भिन्न भिन्न युग हुए, उनमें नारी की क्या स्थिति थी, इनके बारे में अध्ययन करेंगे इकाई तीन के इस टॉपिक के अंतर्गत विभिन्न युगों में नारी की स्थिति। इकाई चार, इकाई चार, इकाई चार के अंतर्गत हम अध्ययन करेंगे शंकराचार्य एवं उनकी शिक्षाएं, यानी शंकराचार्य कौन थे और उनकी क्या-क्या शिक्षाएं थी। तो शंकराचार्य के बारे में आप जानते हैं कि दक्षिण में भक्ति भक्ति की प्रारंभ करने वाले शंकराचार्य को ही माना जाता है, जबकि उत्तर भारत में जो है वो रामानंद को माना जाता है। रामानंद ले गए भक्ति की धारा को उत्तर भारत में, लेकिन भक्ति का प्रारंभ जो है शंकराचार्य से ही माना जाता है और बड़ी कम उम्र में ही अनेक ग्रंथों की रचना की और उसके बाद बहुत ही भारत में बहुत ख्याति प्राप्त की शंकराचार्य ने। तो उसके बारे में पढ़ेंगे और उनकी शिक्षाओं के बारे में। उसके बाद भक्ति आंदोलन, जो धार्मिक कट, कट जटिलता आ गई थी और कर्मकांड ज़्यादा बढ़ गए थे, तो उन कर्मकांडों के विरोध में विरोध स्वरूप भक्ति आंदोलन चला, जिसमें दो धाराएं चली, एक निर्गुण भक्ति धारा और दूसरी सगुण भक्ति धारा, जिसमें निर्गुण में ईश्वर को नहीं माना गया था और सगुण भक्ति धारा में ईश्वर को माना गया, जिसमें विशेष रूप से राम और कृष्ण के बारे में बताया गया और शिव के शिव के बारे में भी बताया गया। तो इसके बारे में हम पढ़ेंगे भक्ति आंदोलन में। उसके बाद महाराष्ट्र के औरंगाबाद की अजंता चित्रकला, जो महाराष्ट्र का औरंगाबाद है वहाँ अजंता की गुफाएं हैं, उसके अंदर उसकी चित्रकलाएं हैं जो भिन्न भिन्न कालों में बनाई गई है, जैसे शुंग काल, कुषाण काल, वाकाटक काल या गुप्त काल, इन भिन्न भिन्न कालों में इसमें चित्र बनाए गए, उनके बारे में, अजंता के बारे में हम विस्तार से अध्ययन करेंगे। अगला टॉपिक रामायण और महाभारत। रामायण के बारे में तो आप सब जानते ही हैं, क्योंकि हिंदू धर्म में रामायण का विशेष महत्व है। तो रामायण के रचनाकार या इसको कहें महर्षि वाल्मीकि, उसके बारे में, रामायण के बारे में पढ़ेंगे। उसके बाद महाभारत के बारे में, महाभारत क्या हुआ, जो 950 ईस्वी पूर्व माना जाता है। पोर्टिजर एक विद्वान हुए, उन्होंने कहा था कि उन्नीस सौ पचास सॉरी नौ सौ पचास ईसा पूर्व के ईसा पूर्व में महाभारत का युद्ध हुआ कौरव, कुरु वंश के कौरव और पांडवों के बीच में। तो इस महाभारत के बारे में, और इसका एक महत्वपूर्ण ग्रंथ है गीता, जिसको हिंदू धर्म में बहुत ही पवित्र माना जाता है। तो इसके अंतर्गत पढ़ेंगे रामायण, महाभारत और कालिदास, तुलसीदास और मीरा के बारे में। कालिदास सब जानते हैं, संस्कृत के प्रगाढ़ विद्वान और विक्रमादित्य के दरबारी कवि या नवरत्नों में से एक कालिदास, उनके बारे में। तुलसीदास जो सब जानते ही हैं कि तुलसीदास संस्कृत के प्रगाढ़ विद्वान थे और उन्होंने जो है रामचरितमानस ग्रंथ लिखा। और कहा जाता है कि तुलसीदास पहले निपट गवार थे, लेकिन जो है बाद में एक बार वो अपनी पत्नी से मिलने जाते हैं और किस प्रकार आधी रात में जाते हैं बरसात में, और फिर उसकी पत्नी उसे डांटती है कि जितना प्रेम मुझसे करते हो उतना प्रेम अगर आप ईश्वर से या राम से कर लो तो तुम्हारा कल्याण हो जाए। तो उसी से प्रेरित होकर कहा जाता है कि वहाँ से निकल जाते हैं और फिर जो है इस अध्ययन में लग जाते हैं और अपना पूर्ण नाम कमाते हैं। तो तुलसीदास के बारे में और मीराबाई जिनका जन्म मेड़ता के रुड़की गाँव में हुआ और महाराणा सांगा के पुत्र भोज से जिसकी शादी हुई, लेकिन शादी के कुछ समय बाद ही विधवा हो गई और विधवा होने के बाद जो है ये आ, श्री कृष्ण की बचपन में ही भक्त थी और फिर पूरी तरह से कृष्ण भक्ति में लीन हो गई। इसके देवर विक्रमादित्य ने जो है खूब मारने की से मारने का प्रयास भी किया, लेकिन फिर भी जो है ये नहीं, उन्हें उसे नहीं मार पाए। और मीराबाई की भक्ति किस प्रकार की थी, मीराबाई की क्या विशेषताएं थी, इसके बारे में हम पढ़ेंगे मीराबाई के अंतर्गत। नेक्स्ट इकाई पांच, इकाई पांच के अंतर्गत भारतीय पुनर्जागरण, भारत में जो पुनर्जागरण हुआ उसके बारे में, राष्ट्रीय आंदोलन में तिलक, गांधी, सुभाष चंद्र बोस का योगदान। इस दूसरा टॉपिक राष्ट्रीय आंदोलन में तिलक, गांधी, सुभाष चंद्र बोस का योगदान। राष्ट्र जो राष्ट्रीय आंदोलन चला भारत को आज़ाद कराने के लिए, जो हमारे देश के क्रांतिकारियों ने आंदोलन किया इस गुलामी की जंजीरों को तोड़ने के लिए, तो उसके अंतर्गत बहुत सारे क्रांतिकारी हुए, लेकिन हम जो है यहाँ पढ़ेंगे सिर्फ तिलक, जिसे तिलक लाल बाल पाल नाम से तीन जो प्रसिद्ध थे, बाल गंगाधर तिलक, विपिन चंद्र पाल और लाला लाजपत राय। तो इन तीनों में से एक थे जो ये तिलक, तो इनके बारे में हम विस्तार से अध्ययन करेंगे। गांधी जी, गांधी जी के बारे में आप सब जानते ही हैं, हमारे राष्ट्रपिता और जिनका पूरा नाम मोहनदास करमचंद गांधी था, उनके बारे में कि उनका क्या-क्या योगदान था, उन्होंने देश की आज़ादी के लिए क्या-क्या किया, कैसे-कैसे प्रयास किए और किन-किन कठिनाइयों को झेला, कैसे-कैसे उन्होंने अपना जो है आंदोलन को आगे बढ़ाया। तो इस प्रकार। और दूसरा सुभाष चंद्र बोस का क्या योगदान था, सुभाष चंद्र बोस जिन्होंने आज़ाद हिंद फौज का गठन किया और भारत आज़ाद कराने का प्रयास किया, लेकिन विमान दुर्घटना में जो है उनकी मृत्यु हो गई। भारत आज़ाद होने से पहले उनका सपना, भारत आज़ाद का सपना जो अधूरा रह गया। तो इनके बारे में नेक्स्ट चैप्टर में हम पढ़ेंगे पश्चिम का भारतीय संस्कृति पर प्रभाव, यानी पश्चिम जो पाश्चात्य संस्कृति है, जो नंग धड़ंग घूमते रहते हैं, उसका हमारी भारतीय संस्कृति पर क्या प्रभाव पड़ा, यानी हमारे खान पान, हमारा पहनावा, हमारी भाषा और हमारा आचरण, हमारा व्यवहार, इन सबको पश्चिम ने किस प्रकार से प्रभावित किया। आज हम जो आधुनिक युग में देखते हैं कि हम सब जो है पश्चिमी सभ्यता के शिकार हैं और उनका अनुकरण करते हैं, उनकी नकल करते हैं और यहाँ तक कि खान पान से लेकर पहनावे तक और अपने व्यवहार में भी पश्चिमी सभ्यता को हम विशेष महत्व देते हैं। कोई अंग्रेजी बोलता है तो हम आंखें फाड़ के उसको देखते हैं, वाह कितनी अच्छी अंग्रेजी बोल रहा है, लेकिन कोई हिंदी बोल रहा है तो उसका कोई महत्व नहीं देता, कोई उसकी तरफ ध्यान भी नहीं देता। तो इस प्रकार से मतलब पश्चिमी सभ्यता ने या पश्चिमी संस्कृति ने जो हमारी संस्कृति पर क्या प्रभाव डाला, उसके क्या क्या प्रभाव पड़े, वो हम पढ़ेंगे, पश्चिम का भारतीय संस्कृति पर प्रभाव। और इसके बाद हम पढ़ेंगे सी वी रमन, जे सी बसु और आर्यभट्ट, महान वैज्ञानिक सी वी रमन, जिन्हें जो है रमन इफेक्ट एक सिद्धांत दिया या एक प्रयोग किया, जिस पर उन्हें 1930 में नोबेल पुरस्कार भी मिला। तो इसके बारे में, और जेसी बसु जिनका जन्म 30 नवंबर अठारह सौ अट्ठावन में हुआ था, उनके पिता भगवान चंद्र बसु थे जो उस समय डिप्टी कलेक्टर भी थे। और तो इस इसके बारे में, और आर्यभट्ट आप सब जानते ही हैं, महान गणितज्ञ, जिनके बारे में हम विस्तार से अध्ययन करेंगे। तो इस प्रकार ये था आपका सिलेबस बीए द्वितीय वर्ष इतिहास का द्वितीय प्रश्न, बीए प्रथम वर्ष इतिहास का द्वितीय पार्ट का सिलेबस। नमस्कार, धन्यवाद।